Om Shanti. My India healthy India के अंतर्गत आप सभी दर्शकों का स्वागत है। भारतवर्ष में देखा जाता है कि स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं दिन ब दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही हैं। जो Rajyoga education and research foundation, जो brahmakumaris की संगठन की एक सहयोगी संस्था है, जिसमें विभिन्न विंग की जुड़े हुए हैं और उसमें से एक विंग है मेडिकल विंग। तो इस मेडिकल विंग का मेन उद्देश्य है कि सामान्य बीमारियों की जानकारी देना। तो आज का जो प्रोग्राम है देश की तमाम महिलाओं पर समर्पित है। 21वीं सदी की महिलाएं दया, प्रेम, करुणा की देवी होने के साथ-साथ आज एक महत्वाकांक्षी, स्वावलंबी और दूरदर्शी हैं। अगर हम इतिहास के पन्नों को पलटा कर देखेंगे तो पाएंगे कि देश की रक्षा में जितना योगदान पुरुषों का रहा है, उतना ही योगदान महिलाओं का भी रहा है। परिवार के क्षेत्र में देखेंगे, परिवार की जिम्मेवारी निभाते निभाते और बच्चों को संभालते हुए समाज के क्षेत्र में भी, समाज को उच्च स्तर तक पहुंचाने में भी महिलाओं की विशेष भूमिका रही है। लेकिन देखा जाता है कि महिलाएं समाज की, परिवार की जिम्मेवारी निभाते निभाते वो इतना व्यस्त हो जाती हैं कि अपने ऊपर ध्यान नहीं दे पाती हैं और अपनी छोटी-छोटी समस्याओं को नज़रअंदाज कर देती हैं, जिसके कारण वो समस्याएं आगे चलकर गंभीर रूप ले लेती हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के बारे में, और इसके लिए हमारे बीच में है स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुष्पा पांडे जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका इस स्वस्थ परिचर्चा प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते, ओम शांति।
ओम शांति।
आपकी जानकारी वो दे दें।
डॉक्टर पुष्पा पांडे जी स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं। तो डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आप हमारे दर्शकों को बताइए, अपना इंट्रोडक्शन दीजिए कि आप कितने वर्षों से प्रैक्टिस कर रहे हैं।
हाँ, हम जबलपुर मध्य प्रदेश में, वहाँ पर बॉम्बे हॉस्पिटल है और वहाँ पर तीस साल से कंसल्टेंट हैं। तो तीस साल से लगभग हम ये गायनिक प्रैक्टिस कर रहे हैं और साथ ही ये राजयोग मेडिटेशन का अभ्यास भी करते हैं, जिसको हम प्रैक्टिकल अपने फील्ड में अप्लाई भी करते हैं।
अच्छा डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, ये तो हुई आपके इंट्रोडक्शन की बात। हमारा सबसे पहला सवाल जो कि हमने पहले भी बताया कि महिलाएं इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में अपने ऊपर ध्यान नहीं दे पाती या फिर अपना ध्यान नहीं रख पाती हैं, तो ऐसे में महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधी क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं?
जी। जी। बिल्कुल। स्वास्थ्य के बारे में बहुत ही अच्छी बात है कि हमारे देश में महिलाओं को स्वास्थ्य के प्रति जागृति नहीं है।
अच्छा।
तो हमें पहले तो ये मालूम पड़ना पड़ेगा, लोगों को बतलाना पड़ेगा कि वास्तव में स्वास्थ्य है क्या, क्योंकि लोगों को यही जानकारी नहीं है कि स्वास्थ्य क्या है।
हम्म, हम्म। जी।
तो हम ये बतलाना चाहेंगे कि स्वास्थ्य सिर्फ यह नहीं है कि हम शारीरिक रूप से हमको बीमारी नहीं है तो हम स्वस्थ हैं। डब्ल्यू एच ओ के डेफिनेशन के अनुसार स्वास्थ्य का अर्थ होता है कि शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक रूप से स्वस्थ रहना।
हम्म, हम्म।
या फिर आज एनर्जी की भाषा में अगर कहा जाए कि अगर हमारी फिजिकल, मेंटल, सोशल या स्पिरिचुअल ये जो एनर्जी है, या हम दूसरे शब्दों में कहें कि क्योंकि आजकल एनर्जी के फील्ड के बारे में कहा जाता है कि हमारा फिजिकल, मेंटल और स्पिरिचुअल दोनों एनर्जी, तीनों एनर्जी अगर सामंजस्य में है तभी हम कहेंगे वास्तव में स्वास्थ्य है। तो हमारे पास जो पेशेंट आते हैं वो काफ़ी लेट स्टेज में आते हैं, जब काफ़ी फैल जाता है, कोई बीमारी हो जाती है, इनिशियल स्टेज में नहीं आते हैं। और वैसे मेडिकल साइंस भी कहता है कि अधिकतर जो बीमारी होती है वो पहले सब क्लिनिकल लेवल पर आती है। तो अगर हमारे दर्शकों को या महिलाओं को जागरूकता हो कि कैसे हम कोई भी बीमारी प्रिवेंट कर सकते हैं तो उस तो ये ज़्यादा ही अच्छा हो। तो सबसे पहले तो हम ये जानें कि क्या-क्या एबनॉर्मलिटीज़ हो सकती हैं, क्या-क्या स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हमारी माताओं बहनों को हो सकती हैं। तो एक तो जो बीमारी जो कि पुरुषों में होती है वो भी महिलाओं में कॉमन है, ऐसा तो नहीं है कि वो बीमारी नहीं होगी जो पुरुषों में होती है, जिसको आजकल हम कहते हैं नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़।
जी, जी। जी,
तो आजकल ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, चाहे वो डायबिटीज़ हो, चाहे हाइपरटेंशन हो, कार्डियक डिजीज़ हो या कैंसर हो, ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
हम्म, हम्म।
और एक बात हम और कहना चाहेंगे कि जो कार्डियक डिजीज़ है, वैसे जब महिलाओं में मेनोपॉज होता है, मेनोपॉज का अर्थ होता है कि मेंसेस का बंद हो जाना, तो उस समय तक जो कार्डियक प्रॉब्लम होती है वो पुरुषों में और महिलाओं में लगभग समान होती है।
जी।
लेकिन जब मेनोपॉज होता है तो मेनोपॉज के बाद महिलाओं में ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है, क्योंकि जो एस्ट्रोजन हार्मोन जो रिलीज होता है महिलाओं में वो कार्डियक प्रोटेक्टिव होता है, अर्थात कि वो हार्ट अटैक को प्रिवेंट करता है।
जी।
लेकिन मेनोपॉज के बाद ये कम हो जाता है, तो इसलिए बीमारी भी सामान्य होती है। तो ये बीमारी भी महिलाओं में हो सकती है। उसके बाद एक दूसरा होता है कम्युनिकेबल डिजीज़ कहते हैं या इन्फेक्टिव डिजीज़ कहते हैं। जैसे अब जिस क्षेत्र में मलेरिया है तो मलेरिया तो होगा ही, ऐसा तो हो नहीं सकता कि मलेरिया ना हो।
हम्म, हम्म। जी, मलेरिया
अब फाइलेरिया जिस क्षेत्र में है तो फाइलेरिया तो होगा ही, मतलब इन्फेक्टिव प्रॉब्लम तो दोनों में बराबर है, तो ये तो बराबर है। लेकिन गायनिक्स प्रॉब्लम जो होती हैं वो सिर्फ महिलाओं को ही होती हैं।
जी जी।
तो डॉक्टर Pushpa Pandey जी, जैसे कि आपने बताया कि महिलाओं को जो पुरुषों में बीमारियां वो भी हो सकती हैं, कैंसर भी हो सकता है, डायबिटीज़ भी हो सकती है, मलेरिया जैसी भी समस्याएं आ सकती हैं। उसके अलावा मेरा दूसरा प्रश्न ये है डॉक्टर Pushpa Pandey जी कि गायनोकोलॉजिकल समस्याएं क्या-क्या हो सकती हैं?
गायनेकोलॉजिकल समस्या अर्थात जो महिलाओं में जो जेनाइटल सिस्टम जिसको कहा जाता है, तो जेनाइटल सिस्टम से संबंधित जो भी बीमारियां होती हैं वो स्त्री रोग से संबंध रखती हैं, जिसको गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम कहते हैं। तो जैसे ये एक मॉडल रखा हुआ है, इसमें बहुत ही सुंदर बतलाया हुआ है कि जो ये जो सामने है ये यूरिनरी सिस्टम या ब्लैडर है जिसको कहते हैं, और उसके बीच का ये जेनिटल सिस्टम है। और ये जेनिटल सिस्टम के डिफरेंट पार्ट होते हैं, और ये जो पीछे वाला जो पार्ट है ये हमारी आंतें से जो संबंधित होता है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम होता है, उससे होता है। तो इससे संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं, तो सबसे पहले जो नीचे का पार्ट होता है वो वेजाइना कहलाता है। तो वेजाइना में कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, उसका इन्फेक्शन हो सकता है, उसमें सिस्ट हो सकती है, उसमें गठान हो सकती है। और इसके ऊपर का जो भाग है गर्भाशय या यूट्रस कहलाता है, इसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, इसमें भी इन्फेक्शन हो सकता है, इसमें बहुत सारी गठानें होती हैं जैसे कि पॉलिप और फाइब्रॉइड, ट्यूमर, ये सब भी हो सकता है। और इसके साथ ये एक ओवरी आप देख रहे हैं, बहुत सुंदर सा ये गुलाबी रंग का दिखाई दे रहा है, तो ये ओवरी होती है। तो ओवरी की भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं। साथ में इससे संबंधित और एक फैलोपियन ट्यूब होता है जो कि इसमें दिखाया हुआ है। सारी बीमारियां इसमें बहुत ही सुंदर से दिखाई हुई हैं। ये फैलोपियन ट्यूब है, तो इसमें भी देखिए आज जब सूजन आ जाती है तो ये कैसे सूज जाता है। तो पूरा इसमें सारी बीमारियों की बहुत सारी लिस्ट दी हुई है। ये देखिए छोटे-छोटे फाइब्रॉइड्स हैं, ये दिख रहे हैं जो गठानें आ गई, उसमें नॉर्मल है और इसमें गठान दिख रही है और इसमें वेजाइना है, तो ये भी छोटे-छोटे ये दिख रहे हैं। यहाँ पे भी देखिए आप कैसे दिख रहा है, तो और इसमें कैंसर भी हो सकता है। तो इनसे संबंधित जो भी बीमारियाँ होती हैं वो गायनेकोलॉजिकल डिसऑर्डर कहलाते हैं। साथ ही साथ हमारे पास आजकल ब्रेस्ट से संबंधित भी सारे पेशेंट्स आते हैं। आजकल ब्रेस्ट कैंसर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो गठान लेकर आती हैं, तो उसके प्रति भी जागरूकता बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
डॉक्टर Pushpa Pandey जी, ये तो हुई समस्याओं की बातें, लेकिन आपके पास महिलाएं क्या-क्या समस्याएं लेकर आती हैं, किस प्रकार के पेशेंट आते हैं?
हाँ, मतलब क्लिनिकल प्रेजेंटेशन आपका मतलब है ना?
जी जी।
हाँ, तो क्लिनिकल प्रेजेंटेशन अधिकतर जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं ये तो वेजाइनल डिस्चार्ज से आते हैं, और दूसरा जो होता है वो कि इर्रेगुलर ब्लीडिंग, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल वो एक प्रॉब्लम है।
हम्म।
और तीसरा जो होता है वो गठान लेकर आती हैं, कभी-कभी पेट में दर्द होता है। तो वैसे तो पेट में दर्द बहुत कारणों से हो सकता है, क्योंकि पेट बहुत, एब्डोमेन बहुत बड़ा है, उसमें जीआईटी भी होता है, मतलब आंतें भी होती हैं और सारे दूसरे सिस्टम्स भी होते हैं।
जी। जी।
लेकिन जब नीचे अगर दर्द होता है तो वो मेनली गायनकोलॉजिकल प्रॉब्लम के कारण होता है, तो सूजन आ जाती है उसके कारण भी होता है।
हम्म हम्म।
और इस तरह से मेनली ये कंप्लेन लेकर आती है हमारे पास।
अच्छा। आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, ये किस उम्र में शुरू होता है, किस एज से शुरू होता है?
गायनकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स जो शुरू होते हैं वो एक्चुअल में जो शुरू होते हैं ये जब किशोरावस्था में पहुंचती है, जब वो बच्ची रहती है और बच्ची जब वो चेंज होती है तब एडोलेसेंट एज कहलाते हैं।
जी। जी।
ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि कई कंजेनाइटल एनॉमलीज होती हैं जिसको कहते हैं कि जन्मजात कई जो जेनाइटल सिस्टम किसी किसी बच्चे का डेवलप ही नहीं होता है।
जी जी। जी जी। जी।
तो जब तक उसमें बॉडी में चेंजेस नहीं आते हैं, एडोलेसेंट एज नहीं आती है, तब तक वो पता भी नहीं लगता है कभी-कभी, क्योंकि जैसे ही एडोलेसेंट एज आई तो फिर उसके बॉडी में चेंजेस आने लगते हैं, उसका ब्रेस्ट डेवलप होता है, उसके हेयर्स भी डेवलप होते हैं, ग्रोथ होती है।
जी जी। जी
तो उस समय अगर नहीं डेवलप होता तब कभी-कभी पेरेंट्स को पता चलता है। तो इसलिए गायनिक्स प्रॉब्लम यूजुअली जो स्टार्ट होती हैं वो एडोलेसेंट एज में होती हैं, और जो मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम जो होता है वो भी उस एज में स्टार्ट होता है। तो स्टार्ट होने की एज तो वही रहती है। और, और दूसरी एजों में भी आती हैं हमारे पास, रिप्रोडक्टिव एज जिसको कहते हैं कि 45 इयर्स तक जो होता है ना, तो उसमें भी हमारे पास आती हैं महिलाएं आती हैं।
जी। जी जी।
और मेनोपॉज एज मतलब कि जब माहवारी बंद हो जाती है, मेंसेस बंद हो जाता है, उस एज में बहुत सारी कंप्लेन लेकर आती हैं।
आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे आपने उम्र की बात की कि अलग-अलग उम्र में अलग-अलग बीमारियां आ सकती हैं, तो ये टीन एज क्या है और किशोर अवस्था क्या है और उसमें क्या-क्या परेशानियां हो सकती हैं?
जी। जी। हाँ, जैसे कि हमने बताया कि जो भी गायनिक्स प्रॉब्लम होती हैं वो हम एडोलेसेंट एज से पता लगाते हैं।
हम्म, हम्म।
एडोलेसेंट एज और टीन एज में थोड़ा सा फ़र्क है, वो पता रहना चाहिए सबको।
जी।
वैसे तो जब पहले काफ़ी 10-20 वर्ष पहले जब स्टार्ट होती थी कि ये टीन एज में ही 13 साल में ही लड़कियों को या गर्ल्स को स्टार्ट हो जाता था मेंसेस।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
तो टीन एज और एडोलेसेंट एज ऑलमोस्ट सेम थी। अभी क्या हो गया है कि बहुत सारे जो चेंजेस हैं वो अर्ली स्टार्ट हो गए हैं।
जी।
जैसे कि 11 साल से उसमें बॉडी में जो सेक्सुअल चेंजेस आते हैं, सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर के चेंजेस आते हैं, तो एडोलेसेंट एज थोड़ी अर्ली हो जाती है।
जी।
और जो टीन एज होता है वो 13 से चालू होता है, मतलब 11 साल से एडोलेसेंट एज चालू हो जाता है। और एडोलेसेंट एज जो होता है उसमें बॉडी में बहुत सारे चेंजेस आते हैं। तो सबसे पहले जो होता है वो हाइट बढ़ती है।
और हाइट बढ़ने के बाद फिर ब्रेस्ट नोड्यूल डेवलप होते हैं और ब्रेस्ट के बाद फिर सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर्स आते हैं, जैसे हेयर्स डेवलप होने लगते हैं बॉडी में, और फिर उसके बाद मिनार्की, जिसको मिनार्की अर्थात फर्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल।
जी। जी जी। जी जी।
तो आजकल ये जैसे हमने कहा कि एज थोड़ी डाइट के कारण, हाँ, एनवायरनमेंट के कारण, सोशल मीडिया के कारण थोड़ी ये एज इसकी कम हो गई है।
जी जी।
तो ये एडोलेसेंट एज होता है और इसमें ऐसे चेंजेस आते हैं बॉडी में।
आते हैं। डॉक्टर Pushpa Pandey जी, आपने एक बात कही कि इस एज में शारीरिक और मानसिक परिवर्तन होता है या विकास होता है, तो उसमें माता पिता को क्या जानकारी देना चाहिए या क्या जागरूकता रखनी चाहिए,
जी। जी। यस। हाँ, एडोलेसेंट एज बहुत ही अच्छी, बहुत अच्छी बात।
कैसा व्यवहार करना चाहिए माता पिता को अपने बच्चों के साथ?
ये सबको पता भी रहना चाहिए क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव इशू आजकल हो गया है, है ना?
जी जी। जी।
क्योंकि एडोलेसेंट एज बहुत सेंसिटिव एज है। इसमें बॉडी में फिजिकल चेंजेस तो आते ही हैं, लेकिन साइकोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, वो बहुत इम्पॉर्टेंट हो गया है।
जी।
जैसे फिजिकल हमने चेंजेस बतलाया कि आ, सारी बॉडी में ब्रेस्ट नोड्यूल होगा, फिर उसके बाद मिनार्की स्टार्ट होता है, ये तो एक शरीर की एक अलग बात है और ये लगभग दो ढाई साल का पीरियड इसमें चलता है।
जी। जी जी।
और एक बात ध्यान रखना फिजिकल चेंजेस में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पेरेंट्स को भी मालूम होना चाहिए। बहुत सारे पेरेंट्स जो होते हैं हम लोगों के पास आ, ये एडोलेसेंट एज में लेकर आते हैं, तो सबसे पहले जो ब्रेस्ट जो होता है एक नोड्यूल के रूप में स्टार्ट होता है, तो पेरेंट्स को कन्फ्यूज़न होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि एब्सेस हो गया है। तो ये मालूम होना चाहिए कि तो थोड़ा सा शुरू में पेनफुल होता है, तो ये उनको कन्फ्यूज़न हो जाता है।
अच्छा। कन
लेकिन दूसरी बात जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो इम्पॉर्टेंट है कि साइकोलॉजिकल चेंजेस आते हैं। उस समय जब बच्ची होती है, वो किशोरावस्था में चेंज हुई होती है, तो उसके साइकोलॉजी में बहुत कन्फ्यूज़न होता है और उसमें हार्मोनल चेंजेस आते हैं और हार्मोनल चेंजेस के कारण उसके अंदर बिहेवियर में बहुत परिवर्तन आता है। उसके कारण एक तो अपोजिट सेक्स का अट्रैक्शन भी होता है, ये भी एक प्रॉब्लम होती है। फ्रेंड्स के साथ आ, उसका ज़्यादा अट्रैक्शन हो जाता है। और अगर इस समय पेरेंट्स जब ध्यान नहीं देते हैं तो आजकल हम देखते हैं कि जो अपराध जो होते हैं उनकी जो एज है वो कम होती जा रही है।
जी जी। जी।
इसका कारण ही है कि वो ध्यान देना पेरेंट्स लोगों ने थोड़ा सा कम कर दिया है।
जी।
तो ये बात बहुत ज़्यादा ध्यान देना, मुझे एक बात अभी प्रैक्टिकल में याद आ रही है कि एक बच्चे को पेरेंट्स साइकेट्रिस्ट के पास लेकर गए और जब साइकेट्रिस्ट के पास लेकर गए तो साइकेट्रिस्ट ने पूछा क्या प्रॉब्लम है, तो कहा कि उनके पेरेंट्स ने बतलाया ये जो बच्चा है ये फिफ्थ क्लास में पढ़ता है और इसकी एक क्लास फेलो है, तो इसकी इससे बहुत ज़्यादा दोस्ती है और ये कहता है कि मुझे उसे मैरिज करनी है।
जी। दोस्ती हो गई है। हम्म हम्म। अच्छा।
तो अब इसको मैरिज का अर्थ भी नहीं पता पता है।
कि क्यों मैरिज करनी है, लेकिन ये बिल्कुल जिद कर रहा है, इतना ज़्यादा जिद कर रहा है कि हम लोग परेशान हो गए हैं, तो हमें आपके पास लेके आना पड़ा।
छोटा सा बच्चा है।
तो साइकेट्रिस्ट हमेशा बच्चों से क्वेश्चन पूछते हैं, साइको एनालिसिस करते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो उन्हें उससे पूछा बच्चे से कि बेटा आप तुमको क्यों शादी करना है उससे? तो बोला आंटी आपको पता है कि वो जो है ना मेरी जो दोस्त है वो मेरे को बहुत सुनती है मेरी बात और अपने पर्सनल प्रॉब्लम में मुझे बताती है, उसके भी पेरेंट्स जॉब में चले जाते हैं और मेरे भी पेरेंट्स चले जाते हैं, तो अब कोई हम लोग की सुनने वाला तो है नहीं, तो हम लोग को बहुत अच्छा लगता है एक दूसरे के साथ, तो हम लोग को लगता है हम लोग हमेशा साथ रहें और इसलिए हम मैरिज करना चाहते हैं। तो आप समझिए कि अगर पेरेंट्स अपने बच्चों की बात नहीं सुनते हैं तो आपस में फ्रेंडशिप, हाँ, ये जो बिहेवियर हो जाता है और उसके कारण चूँकि उस वो एक्सपेरिमेंटल एज भी होती है तो हार्मोनल चेंजेस आते हैं और सोशल मीडिया के द्वारा, दोस्तों के द्वारा वो गलत बातें पता चलती हैं, तो कभी-कभी बहुत ज़्यादा नुकसान भी हो जाता है।
जी जी। हम्म हम्म।
इसलिए पेरेंट्स को ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
डॉक्टर Pushpa Pandey जी, आपने बताया कि अगर पेरेंट्स अपने बच्चों पर ध्यान नहीं देते हैं तो उस समय बच्चे बुरी संगत में फंस सकते हैं।
जी। हम्म हम्म।
माना ये जो एज होती है बनने की या बिगड़ने की, है ना, तो इसमें पेरेंट्स को अपने बच्चों पर ध्यान देना है, समय भी देना है और एक अच्छी दोस्ती करनी है अपने बच्चों के साथ।
बिगड़ने की होती है। जी जी हाँ, मतलब अगर दोस्त के समान रहना स्टार्ट कर दें तो बच्चा जो है वो खुला रहेगा ना, मतलब अब क्योंकि साइकोलॉजिकल जो चेंजेस होते हैं वो दोनों में समान होते हैं, चाहे वो मेल है या फीमेल है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए अगर अगर दोस्ती का व्यवहार करें तो बहुत अच्छा है।
हम्म। तो बच्चों के ऊपर विशेष ध्यान देना है, उनकी बातें सुननी भी है, समय भी निकालना है और बातों को सुनकर उनकी बातों को हल भी करना है। ये पेरेंट्स को विशेष अपने बच्चों को इस एज में ध्यान देना चाहिए अगर बच्चों को एक अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं तो। डॉक्टर Pushpa Pandey जी, एक हमारे मन में एक प्रश्न आया कि जैसे इस एज में कोई समस्याएं आती हैं
जी। जी।
तो उस समस्या में पेरेंट्स को अपने बच्चों को डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए क्या?
हाँ, जैसे हमने कहा कि अभी अब वो बच्चे को ही, हाँ, उसके लिए साइकेट्रिस्ट के पास ले जाना पड़ा।
स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आती हैं तो
और भी बहुत सारी कई प्रॉब्लम्स होती हैं एडोलेसेंट एज में, जैसे फिजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं।
जी।
फिजिकल प्रॉब्लम अगर उस समय एडोलेसेंट एज में उस किशोरी को या तो पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है या कोई ऐसे स्वेलिंग ज़्यादा लग रही है या ऐसा लग रहा है कि लिम्फ नोड्स ज़्यादा हैं, मतलब फिजिकल में भी।
जी। हम्म हम्म। हम्म
और अगर पाँच साल तक ब्रेस्ट डेवलप होने के बाद भी मीनार्की नहीं होती, मीनार्की मतलब कि फर्स्ट मेंसेस स्टार्ट नहीं होता, तो ज़रूर डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। हो सकता है उसमें कुछ कंजेनाइटल एनोमली हो, जन्मजात उसमें कोई ऐसा बॉडी में चेंजेस हों कि जो नॉर्मल नहीं हो, तो डॉक्टर के पास ले जाएंगे तो डॉक्टर उसको सोनोग्राफी कराएगा और उसको उचित सलाह देगा।
जी। डॉक्टर Pushpa Pandey, जैसे आपने बताया कि इस एज में बच्चों को साइकोलॉजी प्रॉब्लम भी होती है, तो कई बार पेरेंट्स के द्वारा अगर सकारात्मक प्रयासों के भी माध्यम से बच्चे ठीक नहीं हो रहे हैं तो उस समय क्या करना चाहिए? काउंसलिंग कराना चाहिए क्या?
हाँ, काउंसलिंग कराना चाहिए उस समय करा, लेकिन पेरेंट्स ही सबसे अच्छे काउंसलर होते हैं।
हम्म हम्म।
हम लोगों के समय तो ऐसा तो कुछ था ही नहीं कि काउंसलर, आजकल तो स्कूल में भी काउंसलर हो गए हैं।
जी जी। <laughs>
हाँ, क्योंकि पेरेंट्स ध्यान नहीं देते, तो पेरेंट्स ही सबसे अच्छे काउंसलर हैं।
जी जी।
अगर जैसे पहले भी हमने बताया कि अगर वो खुद ही थोड़ी बातों पर ध्यान दें और थोड़ी खुद भी नॉलेज रखें कि एडोलेसेंट एज में क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, क्या-क्या चेंजेस होते हैं। जो चिड़चिड़ापन होता है वो बच्चों का, वो नॉर्मल होता है, क्योंकि हार्मोनल चेंजेस आते हैं तो उसके कारण बच्चों में चेंजेस आते हैं।
जी। उस समय
तो अगर ये पेरेंट्स समझ जाएंगे तो वो बच-, बच्चों से बैलेंस बिहेवियर करेंगे तो ज़्यादा आवश्यकता वैसे नहीं होती है।
नहीं होती। डॉक्टर Pushpa Pandey जी, इसमें एक्सरसाइज या डाइट का भी विशेष रोल है क्या इस एज में?
डाइट का तो बहुत ज़्यादा रोल है, क्योंकि ये ग्रोइंग एज होती है।
जी।
इस ग्रोइंग एज में बैलेंस डाइट हमेशा देना चाहिए। और हमने देखा है कि जब स्कूल में बच्चे जाते हैं तो आजकल क्या करती हैं मदर्स, क्या करती हैं, लेट उठेंगी, वो ब्रेड दे देंगी, फास्ट फूड दे देंगी, और बच्चों को जब मदर ही ऐसा देते हैं तो फिर बच्चे क्या करेंगे, उनको उसका टेस्ट लग जाता है और वो उसको ही खाते हैं। तो जो प्रॉपर जो ग्रोथ होती है वो नहीं होती है।
जी जी। वो नहीं हो पाती है। जी।
और इस समय पीसीओएस की जो प्रॉब्लम है इसी कारण होती है, जिसको पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम कहा जाता है। तो ये कारण यही होता है कि डाइट प्रॉपर नहीं मिलती है। आजकल फास्ट फूड का ज़माना है, तो इस एज में ही फास्ट फूड बिल्कुल नहीं लेना चाहिए।
जी जी।
बैलेंस डाइट का अर्थ होता है कि ये प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, विटामिन्स ऐसे जिसमें कि सब हो, जैसे वेजिटेबल्स लें, फ्रूट्स लें, ताज़े जितना भी है ताज़ा बना कर दें, कोई भी बासा ना खाएं।
जी। जी जी। बहुत सुंदर तरीके से बना के दे ताकि बच्चे खा सके उसको।
हाँ, ड्राई फ्रूट्स भी दें, हाँ थोड़ा टेस्टी और ऐसा बना के दें, क्योंकि बच्चों को उस समय अगर स्वाद से दिया जाए और हेल्दी डाइट दिया जाए, थोड़ा हेल्दी रेसिपी भी मदर सीख लें तो बहुत अच्छा है।
जी जी।
उसको भी लगेगा स्कूल में जो टिफ़िन है, क्योंकि स्कूल गोइंग एज होती है ना वो, तो अगर उस समय जाएँ तो बहुत ही अच्छा है।
जी।
तो डाइट का तो बहुत ज़्यादा इस समय रोल होता है।
जी जी।
और फिर एक्सरसाइज, एक्सरसाइज के बारे में भी ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पहले ज़माने में तो आउटडोर गेम्स होते ही थे।
एक्सरसाइज। जी।
हम लोग जब स्कूल से आते थे, स्कूल से आने के बाद बस्ता एक तरफ रखा और उसके बाद बाहर गए, तो हमको अलग से एक्सरसाइज नहीं करनी पड़ती थी।
हाँ, आजकल मोबाइल का ज़माना है।
और हमारे स्कूल में भी आ, हमको याद है कि वो पीटी होता था, तो लास्ट में हम लोग पीटी करते थे।
जी जी।
लेकिन आजकल इतना ज़्यादा कोर्स हो गया, इतना कंपटीशन हो गया है कि शुरू से ही लोग कोचिंग करने लगे हैं। तो आते हैं और बस्ता तो रखते हैं क्या, और भी ज़्यादा होमवर्क लेते हैं और वो कोचिंग चले जाते हैं, तो उनका एक्सरसाइज भी बंद हो गया है।
बंद हो गया और इसके अलावा मोबाइल भी हो गया है आजकल।
और एक्सरसाइज से हाँ मोबाइल हो गया है, जो आपने बिल्कुल बताया कि मोबाइल हो गया है, तो मोबाइल के कारण हाँ बच्चे जाना बाहर पसंद भी नहीं करते हैं और मोबाइल देखना पसंद करते हैं।
जी। हाँ जी।
तो इसलिए उनको मोटिवेट करना चाहिए कि बच्चे एक्सरसाइज के लिए बाहर खेल खेलें और जिससे कि उनका प्रॉपर डेवलपमेंट हो, क्योंकि एक्सरसाइज से भी एंडोर्फिन रिलीज़ होता है, तो उससे भी जिसको हैप्पीनेस का हार्मोन कहते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बिना प्रॉपर ना तो फिज़िकल ग्रोथ होती है और ना तो साइकोलॉजिकल ग्रोथ होती है, और वो समाज में भी अच्छे से नहीं रह पाते हैं। इसलिए दोनों का बहुत ज़्यादा रोल है।
एक्सरसाइज का भी विशेष रोल है, व्यायाम करना है और अच्छे फ्रूट लेना है, हेल्दी फ्रूट लेना है और प्रोटीन भी लेना है।
मेडिटेशन
डॉक्टर Pushpa Pandey जी, इसमें मेडिटेशन का रोल है, विशेष आध्यात्मिकता का भी रोल है?
बहुत ज़्यादा रोल है, क्योंकि जैसे हमने पहले ही कहा कि आज बच्चों को संस्कार देना बहुत आवश्यक है और एडोलेसेंट एज एक्सपेरिमेंटल एज होती है। अगर पेरेंट्स भी मेडिटेशन करते हैं या आध्यात्मिक हैं तो उनके घर का वातावरण सकारात्मक रहता है, पॉजिटिव रहता है, और जैसे पेरेंट्स होते हैं उसका प्रभाव डायरेक्ट या इनडायरेक्ट बच्चों पर ज़रूर पड़ता है।
हम्म, हम्म। जी जी।
जैसे राजयोग मेडिटेशन जो सिखलाया जाता है उसमें पहला लेसन तो यही बतलाया जाता है कि हम हैं कौन।
जी।
तो बच्चे उस समय कंफ्यूज रहते हैं कि मैं हूँ कौन।
जी जी।
तो अगर उनको यह मालूम हो कि I am a soul और मेरी बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं लेकिन मैं सोल हूँ, तो उनको मेल और फीमेल में जो व्यवहार करने में ज़्यादा फ़र्क नहीं पता लगता है।
जी जी।
हाँ, क्योंकि उनके घर का वातावरण भी बहुत अच्छा आध्यात्मिक रहता है, तो आध्यात्मिकता का तो बहुत ज़्यादा रोल है। और मेडिटेशन से ये भी फ़ायदा होता है कि बच्चों की एकाग्रता की शक्ति बढ़ती है और बच्चे पढ़ाई में भी एकाग्र कर पाते हैं, और उसके कारण जो बॉडी में जो चेंजेस आते हैं उसमें हाइपोथैलेमस का बहुत ज़्यादा रोल है, और हाइपोथैलेमस जो होता है इमोशनल एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है।
हम्म।
तो अगर स्ट्रेस होता है, क्योंकि उस एज से ही स्ट्रेस स्टार्ट हो जाता है, तो मेडिटेशन से स्ट्रेस कम होता है और हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी एड्रिनल एक्सिस जो कि हार्मोनल चेंजेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो जब पेरेंट्स करते हैं, बच्चों को सिखाते हैं, तो उस घर में वातावरण बहुत अच्छा होता है और बच्चा अच्छा ग्रो करता है।
जी। आजकल तो बचपन से ही शुरू हो गया है।
तो इसका तो बहुत ही ज़्यादा रोल है।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर Pushpa Pandey जी, आपने महिलाओं से स्वास्थ्य संबंधी इतनी अच्छी जानकारी आपने दी।
आ, आपको जैसे बताया डॉक्टर Pushpa Pandey जी ने कि आध्यात्मिकता का माहौल बना कर रखना है, खुद भी आध्यात्मिक रहना है और बच्चों को भी बनाना है, मेडिटेशन आपको भी करना है और बच्चों को भी कराना है, क्योंकि बच्चे आपकी बातों को नहीं आपको फॉलो करते हैं। और जब आप आध्यात्मिक रहेंगे, अच्छे विचार रखेंगे तो बच्चे भी अच्छे विचार वाले ही बनेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर Pushpa Pandey जी, आपने इतनी अच्छी जानकारी दी महिलाओं से संबंधित और साथ में आपने बताया कि आध्यात्मिकता का विशेष रोल है, मेडिटेशन भी हमें करना है और मेडिटेशन के माध्यम से अच्छी ग्रोथ होती है और साइकोलॉजी प्रॉब्लम भी ठीक होती है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो बच्चे जो हैं आपकी बातों को नहीं आपको फॉलो करते हैं, इसलिए आप आध्यात्मिक रहें और बच्चों को भी कराएं। आप मेडिटेशन स्वयं भी करें, बच्चों को भी मेडिटेशन सिखाएं ताकि आप भी स्ट्रेस फ्री लाइफ जिएं और बच्चों को भी तनाव मुक्त जीवन जीने की कला सिखाएं। आ, फिर मिलेंगे हम इस स्वस्थ परिचर्चा प्रोग्राम में। ओम शांति।
ओम शांति।